Chhattisgarh के बस्तर में खेल को बढ़ावा देने के लिए और बस्तर के खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाले खेलों में शामिल होने के लिए बस्तर जिले में खेल परिसर का तो निर्माण कराया गया, लेकिन ये खेल परिसर पूरी तरह से भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई है। दरअसल शहर के इंदिरा स्टेडियम में करीब सात करोड़ की लागत से इस सिंथेटिक और फुटबॉल ग्राउंड को बनाया गया। दरअसल कहा गया था कि यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के फुटबॉल मैच हो सकेंगे, FIFA जैसे जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खेल है वो भी बस्तर में आयोजन हो सकेंगे, लेकिन ये पूरी तरह से सिंथेटिक ग्राउंड है, ये अपनी भ्रष्टाचार की पोल खोलती नजर आ रही है। दरअसल ये टर्फ ग्रास है जिसे बेल्जियम से स्पेशल मंगाया गया था, लेकिन बरसात के दिनों में किस तरह से ये जो टर्फ ग्रास देख रहे हैं ये समुद्र की लहरों की तरह उछल रही है। यहाँ के खिलाड़ियों का कहना है कि जिस तरह से जो ग्राउंड में ग्रास लगाया गया है वो सही मानक का नहीं है। हालाँकि इस मामले में जिम्मेदार अधिकारियों का कहना है कि जो भी खामियां पाई गई है उसे दुरुस्त करने के लिए ठेकेदार को बाकायदा निर्देशित किया जाएगा और पूरी तरह से व्यवस्था फिर से दुरुस्त की जाएगी और ग्रास को एक बार फिर से सही तरीके से लगाया जाएगा।
ग्राउंड के विषय में मुझे सही जानकारी तो नहीं था, जैसे आप लोगों के माध्यम से मुझे पता चला है। उसमें जो भी ठेकेदार ने ये काम किया है उसके ऊपर बिल्कुल मैं भी जाकर वहाँ पर विजिट में देखूँगी कि वहाँ किस तरीके से जो काम हुआ है उसमें बहुत क्षति हुई है, तो उस पर जो भी ठेकेदार होगा उसके ऊपर हम कार्रवाई करवाने की पूरी कोशिश करेंगे।
इस मामले में विपक्ष के नेताओं का कहना है कि 7 करोड़ की लागत से जो खेल परिसर बनाया गया उसमें कुल मिलाकर भ्रष्टाचार किया गया है और इसमें कमीशन खोरी की गई है और इन कमीशन खोरी में अधिकारियों के साथ स्थानीय जनप्रतिनिधि भी शामिल है। यही वजह है कि उद्घाटन के छह महीने में ही ये ग्रास पूरी तरह से अपनी गुणवत्ता विहीन की पोल खोल रही है।